S.E.S.T. के आरक्षन पर आज देश की सबसे बड़ी आदालत यानि सुप्रीम कोट ने एक बड़ा फैसला सुनाया इस फैसले का दलीतो रादिवासियों के आरक्षन पर गहरा असर पढ़ने वाला है और इस बात की भी आशंका है कि इस फैसले के साय में भविश्य में S.E.S.T. के आरक्षन को खत्म करने की कोशिश भी हो सकती है सबसे पहले आप ये समझे कि आज सुप्रीम कोट ने क्या फैसला सुनाया और हम आपको इसके माइने भी समझाने की कोशिश करेंगे तरसला सुप्रीम कोट ने फैसला सुनाया कि S.E.S.T. को मिलने वाले कोटे के अंदर ही कोटा लागू हो सकता है सुप्रीम कोट ने कहा कि S.E.S.T. के आरक्षन में उपवरगी करन यानि की बटवारा किया जा सकता है इसका मतलब ये है कि S.E.S.T. की कुछ जातियों को ज्यादा और कुछ जातियों को कम आरक्षन दिया जा सकता है सुप्रीम कोट ने कहा कि राज्य चाहें तो S.E.S.T. के आरक्षन में उपवरगी करन कर सकते हैं सुप्रीम कोट के साज जजो की बेंच ने बड़ा फैसला सुनाते हुए 2004 के E.V. चिनिया मामले में दिये गए पाज जजो के फैसले को पलट दिया सुप्रीम कोट के साज जजो की बेंच ने 6-1 के बहुमत से फैसला सुनाया है नियाय मूर्ती बेला त्रिवेदी के अलावा अन्य छे जजों ने ये माना कि अनुछे इत 15 सुला में ऐसा कुछ नहीं है जो राज्य को किसी जाती को उपवर्गी करन करने से रोकता है साथ जजों की समिधानिक बेंच ने जिसमें छे जजज सवन थे और एक जजज दलित थे जस्टिस बियर गवई जो की दलित जाती से आते हैं लेकिन बावजो दिसके उन्होंने अपने जजज्मेंट में ऐसी बाते कही हैं जिससे दलित और आदिवासियों को मिलने वाले आरक्षन में से बहुत से दलित और आदिवासी आरक्षन के दाएरे से बाहर हो सकते हैं जस्टिस वियर गवई ने अपने अलग लेकिन सहमती वाले फैसले में कहा है उन्होंने कहा कि राजों को S.E.S.T. वर्गों से क्रीमी लेयर को भी बाहर करना चाहिए अपने फैसले के समर्थन में उनकी तरफ से खा गया कि अनुसूचित जाती के क्रीमी लेयर के बच्चों की तुलना गाउं में मैलाड होने वाले अनुसूचित जाती के विक्ति के बच्चों से करना बेईमानी होगी कातक क्रीमी लेख से और बच्चों सेथीघ में घरा में बच्च का अनुसूचित जाति करीमी लेख से में पाले घंप देसे वो फैरेख पैसल से चाहिए आतिक व्यागैज की अ недैनी लेख में जंड बच्चीत 1927 अर्थ प्यार अंवेट टैको डिक तेस्ट लेप्स अेंगे कमिना इंपनीट विक्रीज अर्ओ गुझ अरीज थे अर्फसि सुच विछेंगे वेष्या के विप्सर अर्ट वेजिए। इस अर्ट नेखिए दिये अर्ट थरॉट्स अर्ट दीकॉट्ट इन्ट प्रॉल्ट ट और छीज्ट अर इज बट्रुटिशन स कर्दोर्पन। इलिब आ आपुछड़το प्राफ़ कर्ई विर आप च्दून। भूस्ट कर्णिया सुटर्टे सब्सक्राइब लग्याद। इलिए मैं मंगिनिया, फृट्सी चोन। purposes of reservation is permissible. Let us read out a brief extract. In state of Punjab v. Davindar Singh, a constitution bench held that the judgment in Chinayya requires to be revisited by a larger bench of seven judges because it failed to consider significant aspects bearing on the issue of subclassification of the scheduled class. Deciding the correctness of Chinayya, the following issues fall for our consideration. A. Where the subclassification of a reserved class is permissible under articles 14, 15 and 16. D. Whether the shared class constitute a homogenous or a heterogeneous grouping? C. Whether Article 341 creates a homogenous class for the operation of redeeming fiction? And D. Whether there are any limits on the scope of subclassification? Anya jajoune bhi kuchh isi taray ki raya zaahir ki hai ki SCST mein bhi krimi layer lagu honi chahiye. Supreme Court ne SCST ko sajatiye sammoo nahi maana aur kaya diya ki in kya arakshan mein batwara kia ja sakta hai. Is fayislay ke kya maine hai? Yie fayislah SCST ke arakshan pər kya asar daalega? Kya is fayislay se SCST ke bich bhtwara ho jayega? Or kya is fayislay ke saayi me SCST mein krimi layer bhi lagu karne ka raastah saaf ho jayega? Aayye in sawalho ke javaab tlashnay ki kooshish karte hai. Supreme Court ke alawa, Moodi sarkar bhi sreke up-vargi karan yaani bhtware ki aur bhtwari ki aur bhtwari nazara rahi hai. Baiti dhano bharat sarkar ne pramukh anusuchit jaati, yani schedule cast ke samudaiya dwara. Ani sabse pichlhe samudaiyao ke mukabalye mein zyadha fayda lene ke mudde ka samadhan karne ke liye cabinet sacheev ke nitritu me ek uchtariya samithi ka ghthan kiya hai. Yen lene wishesh rup se tilangana ke madiga samudaiya ki maango ke samadhan me kiya gaya. Kyunki madiga samudaiya ka yye dawa hai ki unhye uchtit arakshan ka fayda nahi milta. Jabki SC ki baqi jatiaan sara arakshan lye lieti hai. Isi taray ki dawae kiya jatay hai. Koyi kaita hai ki chamarho nne SC ka sara arakshan lye liya. Toh koyi kaita hai ki meenao nne adivasiyo ka sara arakshan lye liya. Is taray ki baat ee khu fela hii jatati hai aur inke adhaar par hi SC me krimi layer lagu karne ki maang bhi ki jatati hai. Supreme Court me is par eek yaachika bhi hai jis par sunwaii chal rhee hai. Lekin yahaan ye baat semajnay ki hai ki bharat mein SCST ko nokriyon, sikshah aur vidhan palika me arakshan ka fayda milta hai. Lekin arakshan aapko tabhi mil sakta hai jab aap uske liye yogya hoon. Yarni eek minimum criteria qualification ka criteria aap fulfill karte hoon. Jiasse agar koji baccha bármii pass karke aya toh usse college me admission deethe vakti arakshan ka fayda diya jasakta hai. Lekin agar koji baccha bármii pass naihi hai toh usse baccha koj sikshah me milnay wale arakshan ka fayda naihi milega. Isse taray agar koji nokri SCST ke liye arakshit hai aur uske liye candidate ka graduate hoonan niwariya hai yarni eek minimum criteria hai ki aapko graduate hoonan chahiye tabhi aapko wo nokrii milegi toh kya bina degree wala koji dalit ya adivasi wo nokrii paasakta hai? Jawaab hai naihi. Yarni arakshan ka fayda tabhi milta hai jab aap uske liye eek minimum qualification ko pura kerte hai. Lekin agar musar jatiyo meinse kisi baccha ko 10-12-5 hi na ki ho, kisi baccha ne 10-12-5 hi na ki ho, toh phir usse college ke admission me kota naihi milega aur naihi woh koji woh nokrii paas sakhe ga kyunki us nokrii me agar graduation ka eek minimum criteria rakhha gaya aur woh graduate naihi hai, toh usse woh nokrii naihi milegi. Isse taray admission paane mein agar woh 12-5 hii paas naihi hai toh college me admission naihi milega. Woh eek minimum criteria fulfill agar naihi kar paara hai toh usse arakshan ka fayda naihi milega. Yeh sach baat hai ki dalitou mein bhi walmiki mousa aur mrdiga jiasi kuch jatiyan hai, ág bhi bhoat pichdi hoi hai, lekin sirf aisa naihi hai, ki unka arakshan baaki dalit kha rahi hai, balki uske kai or karan hai. Yahaan samajnay wali baat hai ki yahaan joh dalit jatiyan pichdi gai hai, jinn ko sari fayda naihi mila hai, uske zimidar asal me sarkaray hai, lekin sarkaray aapna pallah jhaad kar, is arakshan ko hi kosne ka eek naya bahana bana rahi hai, और jis me supreme court ka yya tersla bhi dekha ja sakta hai. अगर in dalit adivati jatiyo ko arakshan ka fayda naihi mil raha hai, toho hume yeh dhekna hooga ki ki kya in jatiyo ke candidate minimum criteria ko pura karne me saksham hai yya naihi hai, और agar naihi to kya naihi kya wajah hai. In jatiyo ko mzboot karne ke liye sabse zharoori to yeh hai, ki in wargo tuk sarkari yosnao ka zyadah se zyadah la pohuchaya jaye, inhe bhojan aur gher jaisi bunyadhi subidhahean di jayen, in ke bacho kuy liye special scholarship scheme banai jayen, ki maanlia ki musar jati ke bachey hai, walmi ki jati ke bachey hai, unke liye special scholarship scheme kya ho naihi bona te, ki wou zyadah se zyadah enroll hoon, school jayen, college me jayen, unko overseas scholarships milay, uske liye aap special scheme naihi bana rhea, uske liye aap paisa naihi laga rhea, aap dekhi is bahr ke bajet me sirp 95 croda diye ghe hai overseas scholarships kye lie, तो आप उसमें कोई special provision नहीं करें बलकि आप आरक्षन के अंदर आरक्षन लागू करके एक तरीके का नया रास्ता बना रहे हैं और अपने आपको बचा रहे हैं इन S.E.S.T. जाती के बच्चों के लिए ज्यादा से ज्यादा होस्टल खोले जाएं इनकी कोचिंग कराई जाए उनकी जो कहीं की competitive exam है उसके लिए इनको तयार कराया जाए और उन्हें इतना सशक्त बनाया जाए कि वो उन्हें मिलने वाले आरक्षन का लाब ले सकें वो उस हमार candidate जाए ना वो के दे कि मैं नहीं जा रहा तो क्या वो आपने आप किसी वालमी के को मिल जाएगी वो नहीं मिलेगी वो तब मिलेगी जब वालमी की candidate उस minimum criteria को fulfill करेगा उसके लिए apply करेगा अन्य था क्या होगा वो उसको जो reserve seat है उसको वो खाली रख देंगे और बाद म की candidate को उस प्रतियोगी लिस्ट में शामिल होना पड़ेगा उसे minimum criteria में fit होना पड़ेगा तब यूसे अरक्षन का फाइदा मिलेगा इसलिए जरूरी है कि सरकारों को जिम्मेदार बनाये जाए ताकि वो इन वंचित जातियों के लिए ज्यादा से ज्यादा बजट दें और महा दलित सबसे दलित इस तरह के वर्ग बना दें उसके अंदर वर्गी करण कर दें और अपनी जिम्मेदारी से वो बचना चाहती है जबकि इन वर्गों तक सही तरीके से फाइदा पोचाने की इमानदार कोशिश हो ही नहीं रही है सुप्रिम कोट ने 2020 के अपने फैसले म बढ़ जाती है एंसी आप भी के आंकड़े बताते हैं कि लगातार स्टी और स्टी के साथ जाती अत्याचार बढ़ता ही जा रहा है इसका मतलब यह है कि आरक्षन से कुछ लोगों को फाइदा मिलने के बाद भी यह ज़रूरी नहीं है कि समाज में उनके साथ भेदबाओ अहिंसा ना हो अच्छे पड़े लिखे और नोकरी पेशा दली तो आदिवासियों को भी दिली मुंबे जैसे शहरों तक में किराय का मकान मिलने तक में परिशानी उठानी पड़ती है यहां लोग जातिया देखते हैं वैसे भी आरक्षन कोई गरीबी उन्मुलन का बना दिया जाए आप गरीब है तो आपको अमीर बना दे आरक्षन आपकी भागीदारी की गैरेंटी है फिर भी इसे बार बार अमीर गरीब से जोड़ दिया जाता है जिन छेत्रों में आरक्षन लागू नहीं है क्या वहां दलीतों और आदिवासियों की भागीदारी प् सची वो तक की लिस्ट देख लीजिए लैटरल एंट्री से लेकर युनिवर्सिटी में प्रोफैसर के लिस्ट देख लीजिए सेस्टे के के अडिट देखनों को भी आपको नहीं मिलते हैं लेकिन फिर कह दिया जाता है कि अब जातिवाद कहा होता है लेकिन ऐसे महोल में सेस्टी में बटवारा करना या क्रीमी लेर की सिफारिश करना उचित नहीं है जब तक जाती है जातिवाद है आरक्षन को खत नहीं किया जा सकता ये एक तरीके की उसकी मुआवजे के तोर पर दी हुई ग खड़े जुटाने चाहिए और तब किसी नतीजे पर पहुंचना चाहिए ये बहुत हैरान करने वाली बात है कि इस पूरे जज्जमेंट के दोरान सुप्रीम कोर्ट में इस तरह की कोई स्टाड़ी कोई आंकड़े पेश नहीं हुए हैं जिससे ये पता चले कि किस जाती की क सबसे कम रहे गए किसने आरक्षन का सबसे ज़्यादा ले लिया कौन जाती सबसे कम रह गई है इसके बारे में कोई आंकड़े पेश नहीं हुए है कोट में बिना आंकड़ों के नतीजे पर पहुचा गया है ये भी हरान करने वाली बात है समविधान बनाते वक्त आप दे ये नहीं कि कोई भी राजय उठा के उसमें किसी जाती को डाल दे और निकाल दे राश्पती को या दिकार दिया है कि किसे लिस्ट के भीतर रखना है किसी को बाहर रखना है ये भटवारा कोई राजय सरकार नहीं कर सकती ये सिर्फ राश्पती कर सकते हैं इसी तरह से जो को नहीं है, सरकारों को ये नहीं है, सीधा प्रेज़ेंट के पास ये अधिकार है, तो फिर वो सब क्लैसिफिकेशन यानि उपवरगी करण कैसे कर सकती है, ये एक नहीं समयधानिक बहस को सुप्रीम कोट ने छिट दिया है, सेस्ट के अरक्षन में उपवरगी करण का मतलब है कि सेस्ट को आपस में बांट देना, ताकि वंची जातियां अपने हकदिकार के लिए एक जुट होकर कभी संघर्ष ना कर पाएं, आप देखिए जब बढ़ जाएगा, कुछ लोगों को मिलेगा, कुछ को नहीं मिलेगा, क और आज का सुप्रीम कोट, का फैसला है, इसल फूट डालो, राज-कुरो और दतरूत की नीती जैसा प्रतीत होता है और एक बड़ा सवाल यह दो सब्सक्राइब नहीं करती हैं क्या सरकार के पास ऐसे कोई आकड़े हैं जो इस वर्गी करन को जाइज ठरा सकें क्या इस बारे में कोई आरक्षण में बटवारा होना चाहिए सब क्लैसिकेशन होना चाहिए आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं हम आपकी राय पढ़ते हैं इस वीडियो को शेर करें डिस्कुशन करें आपस में क्योंकि बहुत बड़ा मसला है यह फैसला आपको वले ही अभी समझ में में आ रहा हूं लेकिन यह मैं आपको बता रहा हूं इतना बड़ा फैसला है कि आने वाले दिनों में SCSP के आरक्षण पर भी खत्रा हो सकता है क्रीमी लेयर जब लागव हो गा तो बहुत लोग बहार हो जाएंग और फिर धिरे यह एक अंत की तरह भी हो सकता है कि अब तो को एक पीडी को मिल गया दूसरी पीडी को दो ही मत इस तरह की बाते हो रही हैं तो बहुत सेंसेटिव मसला है कमेंट करके बताएं वीडियो को शेर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें वीडियो के अंत में आपसे एक चोटी से अपील साथ ही अगर आपको The Newsweek का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यू ही अंबिट करवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहें इस QR कोड को स्कैन करें और Newsweek Foundation के खाते में अपनी दान की राशी भेजें QR कोड के अलावा आप UPI की जर्ये भी मदद कर सकते हैं आप हमारी UPI ID Newsweek at the rate Yes Bank पर भी मदद भेज सकते हैं इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं खाते का नाम है Newsweek Foundation अकाउंट नंबर है 0-2-3-5-8-7-0-0-0-0-0-6-4-0 IFAC कोड है YES B-00-0-2-3-5 बैंक का नाम YES Bank है और ब्रांच है नहरू पैलेस देली आप डोनेशन के एवज में इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं डोनेशन के रसीद पाने के लिए ट्रांजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजें टाइप करें डोनेशन स्पेस अपका नाम और हमें 8595794224 पर वाट्सेप करें